नमस्कार दोस्तों, जै माता दी, स्वागत थे आप सभी खा हमारी यूट्यूब चैनल में दोस्तों भगवान शनीदेव के आशिरवाद से कल सुबह साड़े आठ बजे से अचानक चमक उठेगा इस राशी का भाग्य मिलेंगी अनेक प्रकार की बड़ी-बड़ी खुश खबरियां जी हाँ दोस्तों, भगवान शनीदेव अब 12 राशियों में से कुछ राशी वालों पर बहुत अधिक प्रसन हो गए हैं जिससे अब इन राशी वालों के जीवन के सभी दुख दर्द और कष्ट मिटने वाले हैं और इन राशी वालों को मिलने वाली हैं भगवान शनीदेव के आशिरवाद से खुशियां ही खुशियां जिससे इन राशी वालों का जीवन बदल जाएगा और भागेशाली राशियां ये कौन कौन सी है जिनका भागे भगवान शनीदेव के आशिरवाद से कल सुबह साड़े आड़ बजे से चमकने वाला है इन राशी वालों को मिलने वाली है बहुत बड़ी खुश खबरी इस वीडियो में आपको उन खुश नसीब और भागेशाली राशियों के बारे में हम बताने वाले हैं इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें बिल्कुल भी इस वीडियो को आप मिस ना करें क्यूंकि ये वीडियो इन राशी वालों के दोस्तों वीडियो शुरू करें उससे पहले भगवान शनीदेव के सच्चे भक्त इस वीडियो को एक लाइक अभी करें कमेंट बॉक्स में जैशनीदेव जरूर लिखें जिससे भगवान शनीदेव का आशिरवात आपको सीधे प्राप्त हो सकें और साथी साथ अगर ज्यानवर्दक जानकारी आप लोग तक पहुंच सकें और जादा से जादा वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करें तो बात करते हैं उन खुशनसीब और भागेशाली राशियों के बारे में जिनका भाग्य भगवान शनीदेव के आशिरवात से कल सुबह साड़े चलिए शुरू करते हैं। इनकी चाल का बहुत बड़ा महत्व होता है। इनकी चाल से सीधा हमारे सामने जीवन पर असर पड़ता है। वही यदि बात करें शनीदेव की तो भगवान शनीदेव सुर्य के पुत्र हैं। और इनकी माता का नाम छाया है। हम सभी जानते हैं कि शनीदेव को सभी देवताओं में सबसे अधिक कुरूर सुभाव का माना गया है। लेकिन इस बात का मतलब ये तो नहीं है कि शनीदेव किसी पर भी बिना सोचे, समझे, खुपित हो जाए या फिर उसे दंडित करने लगे। शनीदेव किसी को भी बिना उसकी किसी गलती या पाप के बिना दंडित नहीं करते। यही कारण है कि उन्हें जगत के न्यायदीश के नाम से जाना जाता है। जिस व्यक्ति पर भगवान शनीदेव की कृपा होती है, उसकी जीवन में सब कुछ अच्छा ही होता है। वैसे तो शनीदेव का नाम सुनते ही सब कांपने लगते हैं, लेकिन इनकी एक खासियत यह है कि अगर किसी शक्स के उपर महरबान हो जाएं, तो उनकी किसमत बदलने में जरा भी देर नहीं लगती। शनीदेव का प्रकोब जितना जादा पड़ता है, उससे जादा लोगों को वो खुशियां देते हैं। जी हाँ, आप सभी लोग शनीदेव को सिर्फ प्रकोब बरसाने वाले ही समझते होंगे, लेकिन इनकी महीमा को कोई नहीं समझ पाया है। आपको बता दें कि शनीदेव जब अपनी चाल बदलते हैं, तो वो राशियों के अनुसार किसी पर भारी पढ़ते हैं, तो किसी पर महरबान होते हैं। इसी क्रम में अब भगवान शनीदेव बारा राशियों में से कुछ राशी वालों पर बहुत अधिक प्रसन हो गए हैं। यूँ समझ लीजे कि भगवान शनीदेव ने अब इन राशी वालों की पुकार सुन ली है। जिसकी वज़े से अब इन राशी वालों के जीवन का सबसे अच्छा समय शुरू होने वाला है जी हाँ दोस्तों भगवान शनी देव के आशीरवाद से अब इन राशी वालों के जीवन में होने वाली है खुशियां ही खुशियां यूं कहें कि भगवान शनीदेव के आशिरवा से अब इन राशी वालों की किस्मत चमकने वाली है दोस्तों फिर देर किस बात की तो आईए जान लेते हैं वे भागेशाली राशियां कौन कौन सी है जिन पर भगवान शनीदेव की क्रेपा होने व अब खुशियां ही खुशियां जी हां दोस्तों जिन खुशनसीब भागिशाली राश्यों के बारे में हम बात कर रहे हैं उन खुशनसीब और भागिशाली राशों में से जो पहली राशी है वो राशी है मकर राशी मकर राशी वालों को बता दें कि आपके उपर भवान शनीदेव की अपार कृपाजिष्टी बनी रहेगी जिसे इन्हें धनलाब प्राप्त होने की संभावना है आपको बता दे इस राशी के लोगों को व्यापार और व्यवसाय में व्रिदी होगी जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें पद में तरकी मिलेगी जो लोग विदेश में रहकर नौकरी करना चाते हैं या पढ़ाई करना चाते हैं उन लोगों को विदेश में नौकरी और पढ़ाई करने की संभावना बन रही है साथ ही साथ इस राशी के लोगों की आय में वृदि होगी जो लोग व्यापारी हैं उनको व्यापार में जादा मुनाफ़ा होने की संभावना बनी हुई है आप अपनी सभी कार्य को सफलता पूर्वक पूरा करेंगे भगवान चनिदेव की विशेश क्रिपा मकर राशी वालों आपके उपर बन रही है जिससे आपके जीवन के सभी दुख दर्द और कष्ट मिटने वाले हैं और आपको अपनी जीवन में मिलने वाली है अब अपार खुशिया ही खुशिया अब आपका जीवन बदल जाएगा जी हाँ दोस्तों अगली राशी है मेश राशी मेश राशी वालों को बता दे भगवान चनिदेव की क्रिपा से आप लोगों के लिए समय बहुत ही अब अच्छा आने वाला है जी हाँ दोस्तों भगवान चनिदेव आपके उपर बेहद प्रसन है आपके मान सम्मान और प अवसर प्राप्त होने वाले हैं उन अवसरों को प्राप्त करके आप अपनी जीवन में आगे बढ़ेंगे आपको बता दे आपके रुके हुए कारे अब समय पर पूरे होने लगेंगे आपको बता दे जो भी कारे अब शुरू करना चाहते थे उस कारे में आपको सफलता प् अवसर प्राप्त होंगे, आपके घर परिवार में खुश्टुमा माहोल रहेगा, साथी साथ आपके कारोबार में व्रिदी होगी, सामाजिक शेत्रों में सफलता प्राप्त होगी, अचानक से धनलाब प्राप्ती की आपके लिए संभावना बन रही है, साथी साथ यदि वाहन या मकान खरिदनी को लेकर कोई योजना बना रहे हैं, तो वो योजना आपकी अविश्य ही सफल होगी, भगवान शनीदेव की विशेश कृपा मेश राशी वालों आपके उपर बन रही है, समय अब आपके पक्ष में है, समय का आप भरपूर लाब उठाएं, समय को अपने हाथ से जाने ना दे, जी हां दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशी आती है, वो है विशब राशी, विशब राशी वालों को बता दे भगवान शनीदेव के आशिरवात से आपको बहुत जल्द कोई शुब संदेश मिलने के योग बन रहे हैं, दोस्तों आप के द्वारा की गई महिन, मेहनत का अब आपको फायदा प्राप्त होगा, आपको बता दी भगवान शनीदेव की क्रेपा से आपकी आर्थिक सिती पहले से बहतर होगी, आपके रुके हुए कार्य अब सफलता पूर्वक बनेंगे, दोस्तों के साथ मेल जोल बढ़ेगा, सा योग प्राप्त होगा, आपकी मदुर्वानी की वज़से आपके सभी कार्य पूरे होंगे, भगवान शनीदेव जी की विशेश क्रेपा आपके उपर बनी हुई है, जिसकी वज़से आपकी धन सम्मंद जो भी परेशानिया है, वे सभी परेशानिया दूर होंगी, और सा रही है आप दिन दुगनी और राज चोगनी तरक्की करेंगे और आप अपने जीवन में आगे बढ़ेंगे आप अपनी सफलताओं की अब जंडे गाड़ेंगे जिसे दुनिया आपका जलवा देखेगी कहना गलत नहीं होगा भगवान शनीदेव के आशिर्वाद से अब आ कन्या राशिवालों आपको बताते ना केवल आपको धनलाब होगा बलकि आपके व्यापार में खूब वृधी भी होगी इसके अलावा जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें नौकरी में पदवनुति के साथ-साथ वेतन वृधी के पूरे योग हैं साथ-सा जो लोग विदे अधिक मुनाफ़ा होगा धनलाब प्राप्ति के अनेकों अवसर कन्या राशिवालों अब आपको मिलने वाले हैं साथ-सा जो लोग संतान प्राप्ति की इच्छा रखते हैं उन्हें संतान प्राप्ति का सुख अब मिलने वाला है उनके घर परिवार में कुष्णुमा माह प्रेम संबन्द मजबूत होंगे साथी साथ आपके सभी कार्य सफलता पूरवक पूरे हो जाएंगे साथी साथ जो लोग नया वाहन या घर खरीदने की योजना बना रहे हैं तो वे योजना भी इनकी अविशेही सफल होगी भगवान शनीदेव के आपके उपर कृपा बनी हुई है आपकी समस्त मनों कामनाएं पूरी होंगी और भगवान शनीदेव से अब आपको अपने जीवन में अनिक प्रकार के लाब धनलाब और बड़ी-बड़ी सफलताओं की प्राप्ति होने वाली है जिसे कन्या राशी वालों आपका जीवन बदल जाएगा जी हा आपको बता दें आपको नाकेवल मांसमान मिलेगा बलकि समाज द्वारा आपको काफी तारीफ भी की जाएगी इसके अलावा आप अपने जीवन में ऐसे नए अवसर पाएंगे जिसे आपके जीवन में अच्छा बदलाव होगा जी हां दोस्तों भगवान शनीदेव की क् काफी धनलाब भी होगा जब एक तरफ परिवार में खुश्यों का माहूल बना रहेगा वहीं दूसरी तरफ व्यापार में व्रिदी होगी सिंग राशी वालों अब आपको चारों तरफ से लाव ही लाव मिलने वाला है भगवान शनीदेव की क्रिपा आपके उपर बन रह ही है साती साथ जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें नौकरी में पदवनुती के साथ-साथ वेतन व्रिदी के पूरे योग बन रहे हैं आपको बता दे भगवान शनीदेव की क्रिपा से अब आपके लिए धन प्राप्ति के अनेकों अवसर प्राप्त होंगे जिससे आपका जीवन बदल जाएगा और आपकी आर्थिक सिती मजबूत होगी। इसके साथ ही आपके घर परिवार में खुशियों का माहूल रहेगा। जो लोग संतान प्राप्ति की इच्छा रखते हैं उन्हें संतान प्राप्ति का सुख मिलेगा। जिससे घर परिवार में खुश्याईं होंगी जी हाँ दोस्तों आपको बता दे भगवान शनीदेव की क्रिपा से सिंग राशी वालों अब आपके जीवन में आपको अपार खुश्यों की प्राप्ति होगी जिससे आपका जीवन बदल जाएगा कहना गलत नहीं होगा सिंग राशी वालों भगवान शनीदेव के आशिरवात से अब समय आपके लिए पूर्णता पक्ष में हैं जी हाँ दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशी आती है वो है धनु राशी धनु राशी वालों को बता दे भगवान शनीदेव की क्रिपा से अब आपको बहुत जल्द अच्छी खबर मिलने के योग बन रहे हैं दोस्तों आपको बता दे आपकी मेनत का आपको फल मिलने वाला है आपको बता दे जो आपने मेनत की है उसका फल अब आपको प्राप्त होगा जिससे आपकी खुशियों का ठिकाना नहीं रहेगा आपक भगवान शनीदेव की असीम कृपा बनी हुए है और भगवान शनीदेव की कृपा से आपकी धन समंदित, सभी परीशानिया, मुश्किले अब दूर हो जाएंगे और आपको धन प्राप्ति के अनेकों अवसर प्राप्त होंगे, धन में खोब वृदी होगी और अनेक प्रका के लाब, धन लाब और बड़ी-बड़ी सफलताएं अब आपको प्राप्त होने वाली है आपको बता दे कि भगवान शनीदेर की कृपा आपके उपर विशेश रूप से बन रही है साथी साथ आपको बता दे जो लोग नौकरी करते हैं, उन्हें नौकरी में पदोनती के साथ साथ वेतन मृदी के भी योग बन रहे हैं आपको बता दे भगवान शनीदेव की कृपा से धनु राशी वालों आपके जीवन की समस्त परिशानयों का अब अंत होगा और आपके जीवन में मिलने वाली है आप अपार खुश्यां ही खुश्यां जिससे आपका जीवन बदल जाएगा जी हाँ दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशी आती है वो है कुम्ब राशी कुम्ब राशी वालों को बता दे भगवान शनीदेव की क्रिपा से आपके जीवन में अब खुश्यों का बंडार आने वाला है जी हाँ दोस्तों भवान शनीदेव आपके उपर बेहत प्रसन है आपके जीवन में आपको बहुत बड़ी खुशकबरी मिलने वाली है जिससे आपका जीवन बदल जाएगा जी हाँ दोस्तों आपको बता दे कुम्ब राशी वालों आपने जो भी मेहनत की है उस मेहनत का अब आपको फल प्राप्त होने वाला है सातिसा जो भी आपके उवे कार्य हैं वे कार्य अब सफलता पूरक पूर्ण होंगे और सातिसा जो लोग व्यापार करते हैं उन्हें व्यापार में लाब मिलेगा उनका व्याप शनिदेव आपके उपर बेहद प्रसन है साथी साथ जो लोग नौकरी करते हैं उनको नौकरी में प्रमोशन और वेतनवर्दी के योग बन रहे हैं साथी साथ जो लोग नौकरी की तलाश में हैं उनको मंचाही नौकरी भी मिलेगी साथी साथ आपको बता दें यदि आपका क कोई पैसा रुका हुआ है वो पैसा भी आपको जल्दी वापस मिलेगा आपके व्यापार पी जो भी रुकावटे आ रही है बेरुकावटे खतम होगी और आपके जीवन में अब खुशियां ही खुशियां होंगी, कुम्ब राशी वालों आप अपनी जीवन में एक नई खुशी का एसास करेंगे, भगवान शनीदेव की विशेश क्रिपा आपके ऊपर कुम्ब राशी वालों बन रही है, समय आपके लिए पूर्णता पक्ष में हैं, इस समय का भरपूर लाग उठाए और समय को अपने हाथ से ना जाने दे, जी हाँ दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशी आती है, वो है मिथुन राशी, मिथुन राशी वालों आपको बता दे भगवान शनीदेव की विशेश क्रिपा आपके ऊपर बन रही है, आपको आने वाले समय में अब आय और न परिवार में शांतीव आनंद का बातावरन रहेगा, आपको कोई बड़ी खुशकबरी मिल सकती है, भगवान शनीदेव की क्रिपा से आपके सभी कार्य सफल होंगे, व्यावसाय में अचानक लाब होगा और आकस्मक धनलाब प्राप्ति के लिए आपको अनेक योग आपक जीवन में अपार खुश्यों की प्राप्ति होने वाली है, जिससे आपके जीवन में होगी खुशियां ही खुशियां, साथिसा जो लोग नया बाहन या मकान खरीदनी को लेकर कोई योजना बना रहे हैं, तो ये योजना आपकी अभिशे सफल होने वाली है, संतान नहीं होगा मिथुन राशी वालों भगवान शनीदेव के आशिर्वात से अब समय आपके लिए पूर्णता पक्ष में रहने वाला है समय का भरपूर लाग उठाएं और समय को हाथ से ना जाने दें जी हां दोस्तों ये है वे खुशनसीब और भागिशाली राशियां जिनक भगवान शनीदेव के आशिर्वात से इन राशी वालों को अपने जीवन में अनेकों प्रकार के लाब, धनलाब और बड़ी-बड़ी सफलताओं की प्राप्ती होने वाली है जिससे इन राशी वालों का जीवन बदल जाएगा दोस्तों भगवान शनीदेव का आशिर्व झाल झाल